स्वागत है दोस्तों, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल कुकू फैक्स पे आज की वीडियो में हम लाए हैं दर्तंत्र दिवस के ऊपर कुछ रोचक बाते आशा है आपको अच्छा लगेगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो कृप्या हमारे चैनल को जरूर शेयर करें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और धेर सारा प्यार के साथ शेयर भी करें तो चलिए बिना देर किये सुरू करते हैं आज की वीडियो। क्या आपको पता है आखिर हमारे गणतंत्र दिवस को मनाने के पीछे का कारण क्या है। अगर पता हो तो कमेंट जरूर करें और अगर नहीं पता तो कोई बात नहीं। आज हम इसी टॉपिक पे लाए हैं आपके लिए ये छोटा सा वीडियो। सन 1929 के दिसंबर में लाहौर में भारतिय राष्चिय कॉंग्रेस का अधिवेशन पंडित जवाहरलाल नहरू की अध्यक्षता में हुआ जिसने प्रस्ताव पारित कर इस बात की घोशना की गई कि यदि अंग्रे सरकार 26 जनवरी 1930 तक भारत को स्वायपते उपनिवेश डो गोशना की और अपना सक्रिय आंदोलन आरम किया उस दिन से 1947 में स्वतंत्रता प्राप्त होने तक 26 जनवरी स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता रहा इसके पश्चात स्वतंत्रता प्राप्ति के वास्तविक दिन 15 अगस्त को भारत के स्वतंत्रता दिवस के रू 1946 से आरंब कर दिया। सम्विधान सभा के सदस्य भारत के राज्यों की सभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चुने गए थे। प्रमुक्त एवं महत्वकूर्ण समिती थी और इस समिती का कार्य सम्पूर्ण सम्विधान लिखना आया निर्मान करना था। इसलिए 26 नवंबर दिवस को भारत में सम्विधान दिवस के रूप में प्रती वर्ष मनाया जाता है। सम्विधान सभा ने सम्विधान निर्मान के समय कुल 114 दिन बैठक की। इसकी बैठकों में प्रेश और जनता को भाग लेने की स्वतंत्रता थी। अनेक सुधारों और बदलावों के बाद सभा के 284 सदस्यों ने 24 जनवरी 1950 को सम्विधान की दो हस्तलिखित कौपियों पर हस्ताक्षर किये। इसके दो दिन बाद सम्विधान 26 जनवरी को यह देश भर में लागू हो गया। 26 जनवरी का महत्व बनाये रखने के लिए इसी दिन सम्विधान निर्मात्री सभा कांस्टिट्यूएंट असेंबली द्वारा स्विकृत सम्विधान में भारत के गंतंत्र स्वरूप को मान्यता प्रदान की गई। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को अपना देश अजारों देश भक्तों के बलिदान के बाद अंग्रेजों की दास्ता अंग्रेजों के शासन से मुक्त हुआ था। इसके बाद 26 जनवरी 1950 को अपने देश में भारतिय साशन और कानोन व्यवस्था लागू हुई।